Welcome to GSKart, मेरा नाम है वोवनेश परताप सिंग और आज कहा हमारा टॉपिक है ब्रह्म पुतर नदी तंतर और आज हम पढ़ने वाले हैं ब्रह्म पुतर नदी तंतर से सम्मंदित महत्पोड प्रश्ण दोस्तो आज का यह topic बहुत ज़ाद होने वाला है क्योंकि इस topic से हर exam के अंदर question पूछे जाते हैं और जितने भी previous year exam में इस topic से question पूछे नहें उन सभी को आज की इस वीडियो में शामिल किया गया है तो वीडियो को शुरू से last तक देखेगा वीडियो पसंद आए तो प्रवत्व श्रड़ी प्रवत्व श्रेड़ी और इसी श्रेड़ी परिस्तित है मानसरोबर छील और इसी जील के पास एक ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमा यूंडों ग्लेशियर और इसी ग्लेशियर से निकलती है ब्रह्म पुत्रा नदी तो ब्रह्म पुत्रा नदी का उद्गम कहां से होता है तिबबत में चेन माई उंडों ग्लेशियर से होता है, option is correct answer, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, ब्रह्म पुत्र नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है, तो आपको याद रुखना अरुनाचल प्रदेश से, ब्रह्म पुत्र नदी को तिबबत में किस नाम से जाना जाता है, ब्रह्म पुत्र नदी को तिबबत में किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रुखना है, सांग पुत्र नदी को तिबबत में किस नाम से जाना जाता है, आप कहेंगे, सांग पुत्र नदी को तिबबत में किस नाम से जाना जाता है, आपको याद रुखना है, यार लोग नाम से जाना जाता है। ब्रहमोपुत्रा रदी को बांगला देश में किस नाम से जाना जाता है तो आपको यादर रखना है जमुना नदी के नाम से जाना जाता है किसको दोस्तो तो आपको यादर रखना है ब्रहमोपुत्रा नदी को कहा पर बांगला देश में option is correct answer अगला सवाल देखते हैं दोस्तो विश्व का सबसे बड़ा नदी दूई माजुली का निर्माड किस नदी के द्वाराफ होता है विश्व का सबसे बड़ा नदी दूई माजुली का निर्माड किस नदी के द्वाराफ होता है तो आपको याद एकना है माजूली हिप्स और इसका निर्माड कौन करता है तो आप कहेंगे भ्रम पुत्त्रन नदी करती है भ्रम पुत्रन नदी के द्वरा माजूली जानी की विश्वुके सबसे बड़े नदी दूइप का निर्माड होता है नदी दूइप का मतलब होता है River Island क्लियर दोस्तों, option D is correct answer, अगला सवाल देखते हैं विश्व का सबसे बड़ा नदीदुई, माजुली किस राज्य में इस्तित है, तो आपको यातर कमें, असम राज्य में इस्तित है, कौन? आप कहेंगे, विश्व का सबसे बड़ा नदीदुई, माजुली option D is correct answer, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों गंगा एवं भ्रमपुत्र की सैयुक्त जलेधारा किस नाम से जानी जाती है, तो आपको याद रखना है, ये जानी जाती है, मेगना नदी के नाम से, किसके नाम से मेगना नदी के नाम से होता गया है दोस्तों, गंगा नदी जब बांगला देश में जाती है, तो उसको प पदम नदी कहते हैं और भ्रमपुत्रा नदी जब बांगलादेश में जाती है तो जमना नदी कहते हैं और पदमा और जमना जब दोनों हपस में मिल जाती हैं क्लियर दोस्तों तो इसको कहा जाता है क्या मेघना नदी कहा जाता है option B is correct answer तो याद रखना घंगा एवं ब्रमपुत्रागी सयुक्त जलधारा किस नाम से जाने जाती है मेघना नदी के नाम से जाने जाती है कहाँ पर बांगलादेश में option B is correct answer अगला सवाल दिखते हैं विश्व का सबसे बड़ा डिल्टा सुन्दरवन का डिल्टा कौन सी नदिया बनाती है विश्व का सबसे बड़ा डिल्टा सुन्दरवन का डिल्टा कौन सी नदिया बनाती है तो आपको जाद रखना गंगा और घंगा और घंपुत्र नदिया मिलकर भेया क्या बनाती है आप कहेंगे सुन्दरवन का डिल्टा बनाती है और ये क्या है विश्व का सबसे बड़ा डिल्टा है इसको गंगा रमपुत्रा का डिल्टा भी कहा जाता है क्योंकि गंगा और ख्रमपुत्र नदी आको दारा बनाया जाता है क्लिएर दोस्तों तो option बीस correct answer अगला सवाल दे रमपुत्र नदी भारत के किन राज्यों से होकर बहती है और वो कौन-कौन से अगला सवाल देखते हैं दोस्तों नामचा बर्वा से यूटन लेने पर ब्रहमपुत्र नदी किस राज्यों में प्रवेश करती है तो आपको जाता है और उन आचल परदेश में प्रवेश करती है कहां पार उन आचल परदेश में प्रवेश करती है option डीस correct answer अगला सवाल देखते हैं दोस्तों दिवांग लोहित धन्शरी सुबंशरी कपिली मानस स्यांग और तिस्ता किसकी साहिक नदिया हैं गला सवाल देखते हैं दोस्तों असम का शोव किस नदी को कहा जाता है तो यह कहा जाता है भ्रम पुतर नदी को option B is correct answer, clear है, ब्रहम पत्र नदी को क्या कहते हैं, दोस्तों, अस्वम का शोग कहा जाता है, option B is correct answer, अगला सवाल देखते हैं, दोस्तों, और यह आज की वीडियो का last question है, ब्रहम पत्र नदी की कुल लंबाई कितनी है, तो आपको याद रखना है, 39 क्लो मेटर ब्रहम पत्र नदी की कुल लंबाई के जाने के टोटल लेंथ है, option D is correct answer, clear है दोस्तों, अगर दोस्तों, आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल प